क्रिस सडक पर लोगों को कर्तब दिखाता है, वो छोटी मोटी चोरिया करता है, ऐसा करके वो खुद का और इननात बच्चों का बड़ी मुश्किलों से पेट भर पाता है, उसकी जिंदगी का बस एक ही सपना है, चाइना टाउन के रेस्लिंग कॉम्पुटिशन में सोने का अब एक चोरी के सिलसिले में पुलिस उसके पीछे लग जाती है, जिसमें उसे लंबी सजा होना तै है, पुलिस से बचने के लिए क्रिस एक जहाज में चिप जाता है, लेकिन अफसोस, ये एक लुटेरों का जहाज है, ये लुटेरे क्रिस को अपना गुलाम बना लेते है अब इत्तेफाक से एडगर और हैरी नाम के ये बंदे हाइटेक हत्यारों के साथ इन ओल्ड स्कूल लुटेरों पर अटैक कर देते हैं, सारे लुटेरे मारे जाते हैं, लेकिन क्रिस का दुरभाग यहाँ खत्म नहीं होता, एडगर और हैरी बहुत बड़े धोखेवाज ह ये क्रिस को मोटाए तापू के सरदार खाओ को बेच देते हैं, खाओ रेसलिंग का शौकीन है, क्रिस उसे अपनी रेसलिंग के दापेच से इंप्रेस कर लेता है, अब चाइना ताउन के महा मुकाबले में खाओ के बेटे को बुलावा आता है, जहाँ खाओ क्रिस को भी में साथ ले जाता है अब यहां क्रिस की मुलाकात एडगर और हैरी से होती है तुमने मेरे साथ धोखा किया है तुम कर्जदार हो अब क्रिस दोनों से एक डील करता है